नमस्कार सभी को, आप सभी का एक बार फिर से आपके स्टडी मेंटर चैनल पर हार्दिक स्वागत है। अपना जो एजुकेशनल साइकोलॉजी में विकास की अवस्थाएँ संबंधित जो यूनिट चल रही थी, उसमें आज हम देखने वाले हैं किशोरावस्था। इससे पहले हमने शैशवावस्था और बाल्यावस्था के वीडियो कंप्लीट कर लिए हैं। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखे हैं तो प्लेलिस्ट में जाकर आप वो वीडियो ज़रूर देखें। आज हम विकास के जो तीसरी अवस्था है किशोरावस्था, उसके बारे में बात करने जा रहे हैं। ब्लेयर, जोन्स व सिम्पसन ने अपने विचार किशोरावस्था के बारे में दिए हैं। तो उन्होंने क्या कहा है कि किशोर किशोरावस्था जो है ये प्रत्येक व्यक्ति के जीवन में वह काल है जो बाल्यावस्था के अंत में शुरू होता है और प्रौढ़ावस्था के शुरू में ये समाप्त हो जाता है। तो ये बाल्यावस्था का तो अंत माना जाता है किशोरावस्था, और प्रौढ़ावस्था की शुरुआत मानी जाती है। ये किसने माना है? ब्लेयर, जोन्स व सिम्पसन ने। अनेक मनोवैज्ञानिकों का कहना है कि इस अवस्था की जो अवधि है वो सात आठ वर्ष की बारह से लेकर अट्ठारह वर्ष तक की आयु तक मानी जाती है। तो कईयों ने तो सात आठ वर्ष से लेकर अठारह वर्ष तक मानी है और कईयों ने बारह वर्ष से लेकर अठारह वर्ष तक की आयु को किशोरावस्था के अंतर्गत माना है। इस अवस्था के शुरू होने की जो आयु है वो लिंग, प्रजाति, जलवायु, संस्कृति, व्यक्ति के स्वास्थ्य आदि सभी पर निर्भर करती है। सामान्यतः बालकों की जो किशोरावस्था है वो लगभग तेरह वर्ष की आयु में शुरू होती है और जो बालिकाएं हैं उनकी किशोरावस्था बारह वर्ष की आयु में शुरू मानी जाती है। भारत में यह आयु पश्चिमी क्षेत्र के जो ठंडे देश है उसकी अपेक्षा एक वर्ष पहले ये प्रारंभ मानी जाती है। किशोरावस्था के विकास के कौन-कौन से सिद्धांत हैं वो हम देखने वाले हैं। किशोरावस्था में बालकों और बालिकाओं में क्रांतिकारी शारीरिक, मानसिक, सामाजिक और संवेगात्मक परिवर्तन हमें देखने को मिलते हैं। इन परिवर्तनों के संबंध में दो सिद्धांत प्रचलित हैं। पहला तो है आकस्मिक विकास का सिद्धांत। इस सिद्धांत के जो समर्थक हैं वो स्टेनले हॉल हैं, जिन्होंने 1904 में अपनी Adolescence नामक पुस्तक प्रकाशित की थी और उस पुस्तक में इन्होंने लिखा था कि किशोर में जो भी परिवर्तन दिखाई देते हैं वे एकदम होते हैं, मतलब वो आकस्मिक होते हैं। तो आकस्मिक मानने वाले कौन हैं? स्टेनले हॉल। और उनका पूर्व की जो अवस्थाएं हैं उनसे कोई संबंध नहीं होता।
तो ये बात किसने कही है? स्टैनले हॉल ने कही है। स्टैनले हॉल का मत है कि किशोर में जो शारीरिक, मानसिक और संवेगात्मक परिवर्तन होते हैं वो अकस्मात होते हैं। फिर इसका दूसरा जो सिद्धांत आता है वो होता है, वो है क्रमिक विकास का सिद्धांत। इस क्रमिक विकास के सिद्धांत के जो समर्थक हैं वो किंग, थॉर्नडाइक और हॉलिंगवर्थ माने जाते हैं। इन मनोवैज्ञानिकों का मत है कि किशोरावस्था में शारीरिक, मानसिक और संवेगात्मक परिवर्तन जो होते हैं वो निरंतर और क्रमशः होते हैं। तो इन तीनों मनोवैज्ञानिकों ने जो किशोरावस्था में परिवर्तन माने हैं वो निरंतर और क्रमशः माने हैं। इस संबंध में किंग महोदय ने लिखा है कि जिस प्रकार एक ऋतु का आगमन दूसरी ऋतु के अंत में होता है, कि मान लो पहली ऋतु जाती है तो उसके अंत में उसके लक्षण जो दूसरी ऋतु शुरू होगी उसके लक्षण हमें वहाँ दिखाई देंगे। तो यहाँ बाल्यावस्था एक ऋतु है जो समाप्त होने वाली है और किशोरावस्था जो है वो दूसरी ऋतु है। तो बाल्यावस्था के अंत में ही किशोरावस्था के लक्षण हमें दिखाई देते हैं। पर जिस प्रकार पहली ऋतु में ही दूसरी ऋतु के आगमन के चिन्ह दिखाई देने लगते हैं, उसी प्रकार बाल्यावस्था और किशोरावस्था एक दूसरे से संबंधित रहती हैं। तो ये किसका कथन है? ये किंग महोदय का कथन है माना जाता है। फिर किशोरावस्था जो है इसको जीवन का सबसे कठिन काल भी माना जाता है। तो एक क्वेश्चन तो यहीं से बन जाता है कि जीवन का सबसे कठिन काल कौन सी अवस्था मानी जाती है, तो वो है किशोरावस्था, जिसको अंग्रेजी में Adolescence कहा जाता है। ई ए किर्कपैट्रिक, ये किर्कपैट्रिक ना होकर किर्कपैट्रिक है। तो उन्होंने बताया है कि इस बात पर कोई भी मतभेद नहीं हो सकता कि किशोरावस्था जो है वो जीवन का सबसे कठिन काल है। तो किशोरावस्था को जीवन का सबसे कठिन काल किसने कहा है? ई ए किर्कपैट्रिक ने। इस कथन की पुष्टि करने के लिए उन्होंने निम्नलिखित तर्क दिए हैं। पहला तर्क है, किशोरावस्था में अपराधी प्रवृत्ति अपनी पराकाष्ठा पर पहुंच जाती है और नशीली वस्तुओं का प्रयोग जो है वो बालक शुरू कर देता है। जो किशोर होता है वो नशीली जो वस्तुएं हैं उसको उनका सेवन करना शुरू कर देता है। दूसरा तर्क उन्होंने दिया है कि किशोरावस्था में समायोजन न कर सकने के कारण मृत्यु दर और मानसिक रोगों की संख्या जो है वो अन्य अवस्थाओं की तुलना में बहुत ज़्यादा होती है कि इसमें जो किशोर होता है वो समायोजन नहीं कर पाता, जिसके कारण वो कभी आत्महत्या कर लेता है और कभी वो गलत रास्ते पर चला जाता है। तीसरा तर्क दिया है कि किशोरावस्था में किशोर के आवेगों और संवेगों में इतनी परिवर्तनशीलता हमें देखने को मिलती है कि वह प्राय विरोधी व्यवहार करने लगता है, जिससे उसे समझना बहुत ही कठिन हो जाता है। चौथा जो तर्क दिया है वो है किशोरावस्था में किशोर अपने मूल्यों, आदर्शों और संवेगों में संघर्ष का अनुभव करता है, जिसके फलस्वरूप वह अपने को कभी-कभी दुविधा पूर्ण स्थिति में पाता है। अगला तर्क है किशोरावस्था में किशोर जो है वो बाल्यावस्था और प्रौढ़ावस्था इन दोनों अवस्थाओं में रहता है, क्योंकि बाल्यावस्था का अंत और प्रौढ़ावस्था की शुरुआत, इन दोनों के मध्य किशोरावस्था आती है। अतः उसे न तो बालक समझा जाता है और न ही प्रौढ़, बल्कि वो क्या होता है, वो किशोर होता है। अगला तर्क है किशोरावस्था में किशोर का जो शारीरिक विकास है वो इतनी जल्दी, इतनी तेज गति से होता है कि उसमें क्रोध, घृणा, चिड़चिड़ापन, उदासीनता आदि जो दुर्गुण हैं, जो बुराइयां हैं, वो उत्पन्न हो जाती हैं। अगला तर्क है किशोरावस्था में किशोर का जो पारिवारिक जीवन है वो कष्टमय होता है, क्योंकि स्वतंत्रता का इच्छुक होने पर भी उसे स्वतंत्रता नहीं मिलती और उससे बड़ों की आज्ञा मानने की आशा की जाती है। अगला तर्क है कि किशोरावस्था में किशोर के संवेगों, रुचियों, भावनाओं, दृष्टिकोणों आदि में इतनी अधिक परिवर्तनशीलता और अस्थिरता होती है जिसमें उसमें पहले कभी नहीं होती थी। पहले की जो दो अवस्थाएं हैं, शैशवावस्था और बाल्यावस्था, उसमें इतनी परिवर्तनशीलता हमें दिखाई नहीं देती जितनी किशोरावस्था में दिखाई देती है। इस अवस्था में उसकी रुचि, भावनाएं, दृष्टिकोण सभी कुछ बहुत जल्दी बदलते हैं। अगला तर्क है कि किशोरावस्था में किशोर में अनेक अप्रिय बातें होती हैं। वो कौन कौन सी हैं? जैसे उद्दंडता शुरू कर देता है, उसमें कठोरता का भाव आ जाता है, भुक्खड़पन, पशुओं के प्रति निष्ठुरता, आत्म प्रदर्शन की प्रवृत्ति, गंदगी और अव्यवस्था की आदतें एवं कल्पना और दिवा सपनों में विचरण, ये सभी कार्य वो करने लगता है। अगला जो तर्क दिया है किशोरावस्था का वो है किशोरावस्था में किशोर को अनेक जटिल समस्याओं का सामना करना पड़ता है। वो कौन कौन सी हैं? जैसे अपनी आयु के बालकों और बालिकाओं से नए संबंध वो स्थापित करता है। माता पिता के नियंत्रण से मुक्त होकर वो स्वतंत्र जीवन व्यतीत करने की इच्छा करता है। वो चाहता है कि उस पर किसी प्रकार का कोई दबाव नहीं हो। योग्य नागरिक बनने के लिए उचित कुशलताओं को वो प्राप्त करना चाहता है और जीवन के प्रति निश्चित दृष्टिकोण का वो निर्माण करना चाहता है एवं विवाह, पारिवारिक जीवन और भावी व्यवसाय के लिए वो तत्पर रहता है। तो ये सभी जो तर्क हैं ये किशोरावस्था से संबंधित हैं। अब हम देखते हैं किशोरावस्था की मुख्य विशेषताएं कौन-कौन सी हैं। बिंग व हंट महोदय के शब्दों में किशोरावस्था की विशेषताओं को सर्वोत्तम रूप से व्यक्त करने वाला एक ही शब्द है और वो शब्द है परिवर्तन। परिवर्तन शारीरिक होता है, सामाजिक होता है और मनोवैज्ञानिक होता है। तो ये परिवर्तन तीन प्रकार के माने गए हैं, शारीरिक, सामाजिक और मनोवैज्ञानिक। जिन परिवर्तनों की ओर ऊपर संकेत किया गया है उनसे संबंधित कुछ विशेषताएं हम नीचे देखने वाले हैं। सबसे पहली विशेषता है शारीरिक विकास। किशोरावस्था की शारीरिक विकास का सर्वश्रेष्ठ काल माना जाता है। जो किशोरावस्था होती है उसको शारीरिक विकास का सबसे उत्तम काल माना जाता है। इस काल में क्या होता है, किशोर के शरीर में बहुत ही महत्वपूर्ण परिवर्तन हमें देखने को मिलते हैं। जैसे भार और लंबाई में बहुत तेजी से वृद्धि होती है, मांसपेशियों और शारीरिक ढांचे में भी कठोरता आती है, दृढ़ता आती है। किशोर के दाढ़ी और मूछ की रोमावलियों एवं किशोरी में प्रथम मासिक स्राव के दर्शन इस अवस्था में हमें देखने को मिलते हैं। कोलेस्निक महोदय ने शारीरिक विकास के संबंध में कहा है कि किशोर और किशोरियों दोनों को अपने शरीर और स्वास्थ्य की विशेष चिंता इस अवस्था में उत्पन्न होती है। किशोरों के लिए सबल, स्वस्थ स्वस्थ और उत्साही बनना एवं किशोरियों के लिए अपनी आकृति को नारी जातीय आकर्षण प्रदान करना इस अवस्था में सबसे महत्वपूर्ण माना जाता है। अगली जो विशेषता है वो है मानसिक विकास। किशोर के मस्तिष्क का लगभग सभी दिशाओं में विकास माना जाता है। उसमें विशेष रूप से अग्रलिखित मानसिक गुण पाए जाते हैं। तो वो कौन कौन से मानसिक गुण हैं वो हम देखने वाले हैं। कल्पना और दिवा स्वप्नों की बहुलता में वृद्धि का अधिकतम विकास, सोचने, समझने और तर्क करने की शक्ति में वृद्धि होना, विरोधी मानसिक दशाएँ, तो ये सभी गुण मानसिक विकास के अंतर्गत एक किशोर में पाए जाते हैं। कोलेस्निक महोदय ने मानसिक विकास के संबंध में अपना कथन दिया है कि किशोर की मानसिक जिज्ञासा, किशोर की जो मानसिक जिज्ञासा है उसका विकास किशोरावस्था में होता है। अतः वह सामाजिक, आर्थिक, राजनीतिक और अंतर्राष्ट्रीय समस्याओं में रुचि लेने लगता है। वह इन समस्याओं के संबंध में अपने विचारों का भी निर्माण करता है। अगली जो विशेषता है वो है घनिष्ठ व व्यक्तिगत मित्रता। किसी समूह का सदस्य होते हुए भी किशोर जो होता है वो केवल एक या दो बालकों से घनिष्ठ संबंध रखता है, तो इसमें उसकी जो मित्रता है वो निश्चित हो जाती है। जो उसके परम मित्र हैं, पक्के मित्र होते हैं और जिनसे वह अपनी समस्याओं के बारे में स्पष्ट रूप से वार्तालाप करता है, तो वो उसके घनिष्ठ मित्र होते हैं। वैलेंटाइन महोदय ने इसके बारे में कहा है कि घनिष्ठ और व्यक्तिगत मित्रता उत्तर किशोरावस्था की प्रमुख विशेषता मानी जाती है। किशोरावस्था में भी दो होती हैं, पूर्व किशोरावस्था और उत्तर किशोरावस्था। पूर्व किशोरावस्था बारह से चौदह और उत्तर किशोरावस्था सोलह से नहीं, बारह से पंद्रह पूर्व किशोरावस्था और ये पंद्रह से अट्ठारह उत्तर किशोरावस्था। तो उत्तर किशोरावस्था की विशेषता मानी जाती है। अगली जो विशेषता है किशोरावस्था की वो है व्यवहार में भिन्नता। किशोरों में आवेगों और संवेगों की बहुत प्रबलता उनमें पाई जाती है। यही कारण है कि वो जो किशोर होते हैं वो विभिन्न अवसरों पर विभिन्न प्रकार का व्यवहार करते हैं। उदाहरण के रूप में हम देखें कि किसी समय वह किशोर अत्यधिक क्रियाशील हो जाता है और किसी समय वो अत्यधिक काहिल और किसी परिस्थिति में असाधारण रूप से वो उत्साहपूर्ण और किसी में असाधारण रूप से वो उत्साहहीन हो जाता है। तो उसमें उसके जो व्यवहार हैं उनमें हमेशा बदलाव हमें देखने को मिलता है। बी एन झा ने इसके संबंध में लिखा है कि हमारे सब सबके जो संवेगात्मक व्यवहार है उसमें कुछ विरोध हमें देखने को मिलते हैं, पर किशोर किशोरावस्था होती है उसमें यह व्यवहार विशेष रूप से स्पष्ट हमें दिखाई देता है। अगली विशेषता है स्थिरता व समायोजन का प्रभाव।
रोस महोदय के अनुसार किशोरावस्था को शैशवावस्था का पुनरावर्तन माना जाता है। तो ये रोस महोदय ने कहा है कि जो किशोरावस्था होती है वो शैशवावस्था का पुनरावर्तन मानी जाती है, क्योंकि किशोर बहुत कुछ इस अवस्था में एक शिशु के समान होता है। उसकी बाल्यावस्था की जो स्थिरता है वो इस समय समाप्त हो जाती है और वह एक बार फिर से शिशु के समान अस्थिर हो जाता है। उसके व्यवहार में इतनी उद्विग्नता आ जाती है कि वह शिशु के समान अन्य व्यक्तियों और अपने वातावरण से समायोजन वो नहीं कर पाता है। तो रोस महोदय ने इस विशेषता के संबंध में अपना मत प्रकट करते हुए क्या कहा है कि शिशु के समान किशोर को अपने वातावरण से समायोजन का जो कार्य है वो फिर आरंभ करना पड़ता है। अगली जो विशेषता है वो है स्वतंत्रता व विद्रोह की भावना। किशोर में शारीरिक और मानसिक स्वतंत्रता की प्रबल भावना हमें देखने को मिलती है। वह बड़ों के आदेशों, विभिन्न परंपराओं, रीति रिवाजों और अंधविश्वासों के बंधनों में नहीं बंधकर स्वतंत्र जीवन बिताना चाहता है। अतः यदि उस पर किसी प्रकार का प्रतिबंध या रोक टोक लगाई जाती है तो उसमें विद्रोह की जो ज्वाला है वो टपकती हमें दिखाई देती है। मतलब उसकी जो विद्रोह की भावना है वो हमें दिखाई देने लगती है। कोलेस्निक महोदय ने इसके संबंध में कहा है कि किशोर जो है वो प्रौढ़ों को अपने मार्ग में बाधा समझता है, जो उसे अपनी स्वतंत्रता का लक्ष्य प्राप्त करने से रोकते हैं। तो ये परिभाषा भी कई बार एग्जामों में पूछी जा चुकी है। अगली जो विशेषता है वो है काम शक्ति की परिपक्वता। कर्मेंद्रियों की परिपक्वता और काम शक्ति का विकास जो है वो किशोरावस्था की सबसे महत्वपूर्ण विशेषताओं में एक मानी जाती है। किशोरावस्था के पूर्व काल में बालकों और बालिकाओं में समान लिंगों के प्रति बहुत आकर्षण हमें देखने को मिला था कि जो बाल्यावस्था है उसमें समान लिंग के प्रति आकर्षण हमें दिखाई देता था और किशोरावस्था में क्या होता है वो उसके विपरीत हो जाता है। किशोरावस्था में उत्तर काल में यह आकर्षण जो है ये हमें विषम लिंगों के प्रति प्रबल रुचि का रूप धारण कर लेता है कि जो बालक होता है वो बालिका की ओर आकर्षित होता है, बालिका जो होती है वो बालक की ओर आकर्षित हो जाती है। तो वो कौन सी कौन सी अवस्था है? किशोरावस्था। फलस्वरूप कुछ किशोर और किशोरियाँ जो हैं वो लिंगीय संभोग का आनंद लेते हैं। तो इसमें गेट्स व अदर महोदय का इसके संबंध में विचार है कि लगभग 40 प्रतिशत बालकों को एक या इससे अधिक बार का विषमलिंगीय अनुभव देखने को मिलता है। अगली जो विशेषता है वो है समूह को महत्व है। किशोर जो होते हैं वो जिस समूह का सदस्य होते हैं उसको वह अपने परिवार और विद्यालय से अधिक महत्वपूर्ण उसे वो समझता है। परिवार और विद्यालय उसके बाद में है, सबसे पहले वो अपने समूह को महत्व देता है। यदि उसके माता-पिता और समूह के दृष्टिकोण में अंतर दिखाई देता है तो वह समूह का जो दृष्टिकोण है उसको ही श्रेष्ठ समझता है और उन्हीं के अनुसार अपने व्यवहार, रुचियों, इच्छाओं आदि में वो परिवर्तन करता है। बिगेट व हंट महोदय ने इसके संबंध में कहा है कि जिन समूह में किशोरों का संबंध होता है उनसे उनके लगभग सभी कार्य प्रभावित होते हैं। समूह उनकी भावी नैतिक मूल्यों, वस्त्र पहनने की आदतों, भोजन करने की विधियों को प्रभावित करते हैं। अगली जो विशेषता है वो है रुचियों में परिवर्तन व स्थिरता। ई के स्ट्रॉन्ग के अध्ययनों ने ये सिद्ध किया है कि पंद्रह वर्ष की आयु तक किशोरों की रुचियों में निरंतर परिवर्तन हमें देखने को मिलता है, पर उसके बाद में जैसे ही पंद्रह वर्ष आयु समाप्त हो जाती है, सोलह वर्ष की आयु के के बाद में क्या होता है, इन रुचियों में स्थिरता हमें देखने को मिलती है। वेलेंटाइन महोदय के अनुसार किशोर जो होता है वो बालकों और बालिकाओं की रुचियों में समानता भी किशोरावस्था में हमें देखने को मिलती है और विभिन्नता भी उनमें पाई जाती है। उदाहरण के रूप में हम इसको देखें कि बालकों और बालिकाओं में अग्रलिखित जो रुचियां हैं वो तो समान होती हैं। कौन कौन सी? पत्र पत्रिकाएं, कहानियाँ, नाटक और उपन्यास पढ़ना, सिनेमा देखना, रेडियो सुनना, शरीर को अलंकृत करना मतलब शरीर को अलग अलग आभूषणों से सजाना, हेयर स्टाइल करना, विषम लिंगों से प्रेम करना, जो विषम लिंगी है उनसे प्रेम करना, ये सभी तो उनमें समानताएं हैं। बालकों को खेलकूद और व्यायाम में विशेष रुचि होती है। इसके विपरीत जो बालिकाएं होती हैं उनमें कढ़ाई बुनाई, नृत्य और संगीत के प्रति विशेष आकर्षण हमें किशोरावस्था में देखने को मिलता है। अगली जो विशेषता है वो है समाज सेवा की भावना।
समाज सेवा की भावना में क्या आता है कि जो किशोर किशोर होते हैं उसमें समाज सेवा की अति तीव्र भावना हमें देखने को मिलती है। इसके संबंध में रोस महोदय ने लिखा है कि जो किशोर होते हैं वो समाज सेवा के आदर्शों का निर्माण और पोषण करते हैं। उनका उदार हृदय जो है वो मानव जाति के प्रेम से ओतप्रोत होता है और वह आदर्श समाज का निर्माण करने में सहायता देने के लिए हमेशा तैयार रहते हैं। अगली विशेषता है ईश्वर व धर्म में विश्वास। किशोरावस्था के शुरू में बालकों को धर्म और ईश्वर में आस्था नहीं होती है कि जो पूर्व किशोरावस्था है उसकी ये यहाँ बात हो रही है। इसके संबंध में उसमें इतनी शंकाएँ उत्पन्न हो जाती हैं कि उनका समाधान वो नहीं कर पाते हैं। परंतु जैसे जैसे वो उत्तर किशोरावस्था की ओर बढ़ते हैं तो उनमें धर्म में विश्वास उत्पन्न हो जाता है और वे ईश्वर की सत्ता को स्वीकार करने लगते हैं। अगली जो विशेषता है वो है जीवन दर्शन का निर्माण। किशोरावस्था से पूर्व बालक जो होता है वो अच्छी और बुरी, सत्य और असत्य, नैतिक और अनैतिक बातों के बारे में कई प्रकार के प्रश्न पूछता है। किशोर होने पर वह स्वयं इन बातों पर विचार करने लगता है कि बाल्यावस्था में तो वो कई प्रकार के प्रश्न पूछता है और किशोरावस्था में वो इन बातों पर विचार करता है और फलस्वरूप अपने जीवन का वो निर्माण करता है। वह ऐसे सिद्धांतों का भी निर्माण करना चाहता है जिनकी सहायता से वह अपने जीवन में कुछ बातों का निर्णय कर सके। उसे इस कार्य में सहायता देने के उद्देश्य से ही आधुनिक युग में युवक आंदोलनों का संगठन किया जाता है कि जो युवा ब्रिगेड होती है वो अलग-अलग मूवमेंट्स ऑर्गेनाइज करती है। अगली जो विशेषता है वो है अपराध प्रवृत्ति का विकास। किशोरावस्था में बालक में अपने जीवन दर्शन, नए अनुभवों की इच्छा, निराशा, असफलता, प्रेम के अभाव आदि के कारण अपराध प्रवृत्ति का विकास देखने को मिलता है। वैलेंटाइन महोदय का मत है कि किशोरावस्था जो है वो अपराध प्रवृत्ति के विकास का नाजुक समय माना जाता है। पक्के अपराधियों की एक विशाल संख्या किशोरावस्था में ही अपने व्यावसायिक जीवन की गंभीरतापूर्वक आरंभ कर देती है। अगली विशेषता है किशोरावस्था की, वो है स्थिति व महत्व की अभिलाषा।
किशोर में महत्वपूर्ण व्यक्ति बनने की और प्रौढ़ों के समान निश्चित स्थिति प्राप्त करने की सबसे अधिक अभिलाषा पाई जाती है। ब्लेयर, जोन्स व सिम्पसन के अनुसार किशोर जो है वो महत्वपूर्ण बनना चाहता है, अपने समूह में स्थिति वो प्राप्त करना चाहता है और श्रेष्ठ व्यक्ति के रूप में स्वीकार वो किया जाना चाहता है। वो चाहता है कि समाज के सभी लोग उसे श्रेष्ठ सुनागरिक की भावना से देखें। अगली विशेषता है व्यवसाय व चुनाव। किशोरावस्था में बालक अपने भावी व्यवसाय को चुनने के लिए चिंतित रहता है। वो सोचता है कि उसे क्या काम करना है और क्या नहीं, तो उसके लिए वो किशोरावस्था में चिंतित हो जाता है। इसके संबंध में स्ट्रेंग महोदय ने लिखा है कि जब हाई स्कूल में छात्र होता है, मतलब ट्वेल्थ में, तब वह किसी व्यवसाय को चुनने, उसके लिए तैयार तैयारी करने, उसमें प्रवेश करने और उसमें उन्नति करने के लिए अधिक ही अधिक वो चिंतित हो जाता है। आपने देखा होगा जो ट्वेल्थ में जो लड़के या लड़कियाँ होती हैं वो अपने भावी जीवन के लिए उसी समय से चिंता करना शुरू कर देते हैं कि उन्हें भावी जीवन में क्या बनना है और कैसे अपना जीवन यापन करना है। इस प्रकार हम देखते हैं कि किशोरावस्था में बालक में अनेक नवीन विशेषताओं के दर्शन होते हैं। उनके संबंध में स्टेनले हॉल ने लिखा है कि किशोरावस्था एक नया जन्म है, क्योंकि इसी में उसे उच्चतर और श्रेष्ठतर मानव विशेषताओं के दर्शन होते हैं। फिर नोट के रूप में लिखा है कि पहली और दूसरी विशेषता को छोड़कर शेष सबको आप किशोरावस्था की सामाजिक और संवेगात्मक विशेषताओं के अंतर्गत लिख सकते हैं। तो इसमें आपके लिए सबसे लाभदायक बात यह है कि यहाँ आपको पहली और दूसरी विशेषताएँ जो किशोरावस्था की दी गई हैं उनको आप छोड़ दो और बाकी की जो जितनी भी विशेषताएं हैं वो किशोरावस्था की सामाजिक संवेगात्मक विशेषताओं के अंतर्गत आते हैं। तो यहाँ दो प्रकार के क्वेश्चन आपको देखने को मिल जाएंगे। फिर है किशोरावस्था में शिक्षा का स्वरूप कैसा होना चाहिए, तो इसको हम देखने वाले हैं। किशोरावस्था में शिक्षा के संबंध में हेडो रिपोर्ट में ये लिखा गया है कि 11 या 12 वर्ष की आयु में बालक की जो नसें हैं उनमें ज्वार उठना शुरू हो जाता है और इसको किशोरावस्था के नाम से पुकारा जाता है। यदि इस ज्वार का बाढ़ के समय ही उपयोग कर लिया जाए एवं इसकी शक्ति और धारा के साथ साथ नई यात्रा शुरू कर दी जाए तो सफलता अवश्य ही प्राप्त की जा सकती है। तो ये हेडो कमेटी ने बहुत ही अच्छी रिपोर्ट दी है। ये क्वेश्चन भी कई कंपटीशन एग्जाम में पूछा जा चुका है। उपर्युक्त जितनी भी विशेषताएं लिखी गई हैं उनसे स्पष्ट होता है, मतलब ऊपर जो आपको परिभाषा दी गई है उनके शब्दों से ये स्पष्ट हो जाता है कि किशोरावस्था शुरू होने के समय से ही शिक्षा को एक निश्चित स्वरूप प्रदान किया जाना बहुत ही ज़रूरी है। इस शिक्षा का स्वरूप कैसा होना चाहिए, क्या होना चाहिए, इस पर हम नीचे प्रकाश डाल रहे हैं। तो इसमें पहला जो स्वरूप है वो है शारीरिक विकास के लिए शिक्षा। किशोरावस्था में शरीर में अनेक क्रांतिकारी परिवर्तन हमें देखने को मिलते हैं, जिनको उचित दिशा प्रदान करके शरीर को सबल और सुडौल बनाने का उत्तरदायित्व जो है वो विद्यालय पर आता है। अतः उसे अग्रलिखित आयोजन करने चाहिए। जो आगे आयोजन दे रखे हैं वो उसके लिए करने चाहिए। पहला कौन सा है? शारीरिक और स्वास्थ्य शिक्षा किशोर को प्रदान की जाए। विभिन्न प्रकार के शारीरिक व्यायाम किशोर से करवाने चाहिए। सभी प्रकार के खेल कूद जो है उसमें किशोरों को भाग लेना चाहिए। तो ये तो शारीरिक विकास के संबंध में हो गया। अब मानसिक विकास के लिए शिक्षा। मानसिक विकास के लिए शिक्षा में क्या है कि किशोर की जो मानसिक शक्तियां हैं उनको सर्वोत्तम अधिक और अधिकतम विकास करने के लिए शिक्षा का स्वरूप जो है वो किशोर की रुचियों, रुझानों, दृष्टिकोणों और योग्यताओं के अनुरूप होना चाहिए। अतः उसकी शिक्षा में अग्रलिखित को स्थान दिया जाना चाहिए कि उसके मानसिक विकास के लिए क्या करना चाहिए। कला, विज्ञान, साहित्य, भूगोल, इतिहास आदि सामान्य विद्यालय विषय जो है वो किशोर को प्रदान करने चाहिए, उनकी शिक्षा उसे देनी चाहिए। किशोरों की जिज्ञासा को संतुष्ट करने और उसकी निरीक्षण शक्ति को प्रशिक्षित करने के लिए प्राकृतिक, ऐतिहासिक आदि स्थानों का समय समय पर भ्रमण करवाना चाहिए। किशोरों की रुचियों, कल्पनाओं और दिवा सपनों को साकार बनाने के लिए पर्यटन, वाद विवाद, कविता लेखन, साहित्य गोष्ठी जैसे कई प्रकार के पाठ्यक्रम, सहगामी क्रियाएं उनसे करवानी चाहिए। अगला जो शिक्षा का स्वरूप है वो है संवेगात्मक विकास के लिए शिक्षा। किशोर जो है वो कई प्रकार के संवेगों से संघर्ष करता हुआ अपने जीवन के दिनों को व्यतीत करता है। इन संवेगों में से कुछ तो उत्तम होते हैं और कुछ निकृष्ट होते हैं। अतः शिक्षा के में।
इस प्रकार के विषयों और पाठ्यक्रम सहगामी क्रियाओं को स्थान दिया जाना चाहिए, जो निकृष्ट संवेगों का दमन या मार्गांतीकरण और उत्तम संवेगों का विकास करते हैं। इन उद्देश्य से, इस उद्देश्य से कला, विज्ञान, साहित्य, संगीत, सांस्कृतिक कार्यक्रम आदि की सुंदर व्यवस्था करनी चाहिए। अगला जो शिक्षा का स्वरूप है वो है सामाजिक संबंधों की शिक्षा। किशोर अपने समूह को सबसे अधिक महत्व देता है और उसके आचार व्यवहार की अनेक बातें वो सीखता है। अतः विद्यालय में ऐसे समूह का संगठन किया जाना चाहिए जिसकी सहायता से, जिसकी सदस्यता ग्रहण करके किशोर जो है वो उत्तम सामाजिक व्यवहार और संबंधों के पाठ सीख सके। इस दिशा में सामूहिक क्रियाएं, सामूहिक खेल और स्काउटिंग अत्यधिक उपयोगी सिद्ध हो सकते हैं। अगला जो शिक्षा का स्वरूप है वो है व्यक्तिगत विभिन्नताओं के अनुसार शिक्षा। किशोरों में व्यक्तिगत विभिन्नताओं और आवश्यकताओं को सभी शिक्षाविद जो होते हैं वो स्वीकार करते हैं। अतः विद्यालयों में विभिन्न प्रकार के पाठ्यक्रमों की व्यवस्था की जानी चाहिए जिससे किशोरों की व्यक्तिगत मांगों को पूर्ण किया जा सके। इस बात पर बल देते हुए सेकेंडरी एजुकेशन कमीशन ने लिखा है कि हमारे माध्यमिक विद्यालयों के विद्यालयों को छात्रों की विभिन्न प्रवृत्तियों, रुचियों और योग्यताओं को पूर्ण करने के लिए विभिन्न शैक्षिक कार्यक्रमों की व्यवस्था करनी चाहिए। अगला जो शिक्षा का स्वरूप है वो है पूर्व व्यावसायिक शिक्षा। इसमें क्या है कि जो किशोर होते हैं वो अपने भावी जीवन में किसी न किसी व्यवसाय में प्रवेश करने की योजना वो बनाते हैं, पर वो यह नहीं जानते हैं कि कौन सा व्यवसाय उनके लिए सबसे अधिक उपयुक्त है। उनको ये चिंता रहती है कि वो कौन से व्यवसाय का चुनाव करें। उसे इस बात का ज्ञान प्रदान करने के लिए विद्यालय में कुछ व्यवसायों की प्रारंभिक शिक्षा भी उनको दी जानी चाहिए। इसी बात को ध्यान में रखकर हमारे देश के बहुउद्देशीय विद्यालयों में व्यावसायिक विषयों की शिक्षा देने की व्यवस्था भी की गई है। अगला जो शिक्षा का स्वरूप है वो है जीवन दर्शन की शिक्षा।
किशोर अपने जीवन दर्शन का निर्माण करना चाहता है, पर उचित पथ प्रदर्शन के अभाव में वह ऐसा करने में असमर्थ होता है। उसको पथ प्रदर्शन नहीं मिल पाता, जिससे वो जीवन दर्शन की शिक्षा से वंचित हो जाता है। इस कार्य का उत्तरदायित्व जो है वो विद्यालय पर है। इसका समर्थन करते हुए ब्लेयर, जोन्स व सिम्पसन ने लिखा है कि किशोर को हमारे जनतंत्रीय दर्शन के अनुरूप जीवन के प्रति दृष्टिकोणों का विकास करने में सहायता देने का महान उत्तरदायित्व जो है वो विद्यालय पर आता है। अगला जो शिक्षा का स्वरूप है वो है धार्मिक व नैतिक शिक्षा। किशोर के मस्तिष्क में विरोधी विचारों में निरंतर द्वंद्व चलता रहता है, जिसके फलस्वरूप वह उचित व्यवहार के संबंध में किसी भी निश्चित निष्कर्ष पर नहीं पहुंच पाता है। अतः उसे उदार, धार्मिक और नैतिक शिक्षा प्रदान की जानी चाहिए, ताकि किशोर उचित और अनुचित में अंतर करके अपने व्यवहार को समाज के नैतिक मूल्यों के अनुकूल बना सके। इसके लिए कोठारी कमीशन आयोग ने हमारे माध्यमिक विद्यालयों में नैतिक और आध्यात्मिक मूल्यों की शिक्षा प्रदान करने की सिफारिश की है। अगली जो शिक्षा का स्वरूप है वो है यौन शिक्षा। किशोर बालकों और बालिकाओं की अधिकांश समस्याओं का समाधान उसकी काम प्रवृत्ति से होता है। अतः विद्यालय में यौन शिक्षा की व्यवस्था होना बहुत ही जरूरी है। इस शिक्षा की आवश्यकता और विधि पर अपना मत प्रकट करते हुए रोस महोदय ने लिखा है कि यौन शिक्षा की परम आवश्यकता को कोई भी अस्वीकार नहीं कर सकता। इस बात की आवश्यकता है कि किशोर को एक ऐसे वयस्क द्वारा गोपनीय शिक्षा दी जाइए, दी जानी चाहिए जिस पर उसको पूर्ण विश्वास हो। अगला शिक्षा का स्वरूप है बालक व बालिकाओं के पाठ्यक्रम में जो पाठ्यक्रम है उनमें विभिन्नता होनी चाहिए। बालकों और बालिकाओं में किशोरावस्था का जो पाठ्यक्रम है उसमें विभिन्नता होना बहुत ही जरूरी है। इसका कारण बताते हुए बी एन झा ने लिखा है कि लिंग भेद के कारण और इस विचार से कि बालकों और बालिकाओं को भावी जीवन में समाज के विभिन्न कार्य करने हैं, दोनों के पाठ्यक्रमों में भी विभिन्नता होनी चाहिए। अगला शिक्षा का स्वरूप है उपयुक्त शिक्षण विधियों का प्रयोग। किशोर ने स्वयं परीक्षण, निरीक्षण, विचार और तर्क करने की प्रवृत्ति पाई जाती है। अतः उसे शिक्षा देने के लिए परंपरागत विधियों का प्रयोग नहीं करना चाहिए।
उसके लिए किस प्रकार की शिक्षण विधियाँ उपयुक्त हो सकती हैं, उनके संबंध में रोस महोदय का मत है कि विषयों का शिक्षण व्यवहारिक ढंग से किया जाना चाहिए, कि जो विषयों की शिक्षा है वह व्यवहारिक ढंग से किशोरों को प्रदान की जानी चाहिए और उनका दैनिक जीवन की बातों से प्रत्यक्ष संबंध स्थापित किया जाना चाहिए कि किशोरों को जो शिक्षा प्रदान की जाए वो दैनिक जीवन को जोड़कर प्रदान की जाए। अगला जो शिक्षा का स्वरूप है वो है किशोर के प्रति वयस्क का सा व्यवहार। किशोर को न तो बालक समझना चाहिए और न ही उसके प्रति बालक का सा व्यवहार हमें करना चाहिए। इसके विपरीत उसके प्रति वयस्क का सा व्यवहार किया जाना चाहिए। इसका कारण बताते हुए ब्लेयर, जोन्स व सिम्पसन ने लिखा है कि किशोर के प्रति वयस्क का सा व्यवहार क्यों करना चाहिए, तो उन्होंने लिखा है कि जिन किशोरों के प्रति वयस्क का सा जितना ही अधिक व्यवहार किया जाता है उतना ही अधिक वे वयस्कों का सा व्यवहार करते हैं। अगला जो स्वरूप है वो है किशोर के महत्व को मान्यता। किशोर में उचित महत्व और उचित स्थिति प्राप्त करने की प्रबल इच्छा हमें देखने को मिलती है। उसकी इस इच्छा को पूर्ण करने के लिए उसे उत्तरदायित्व के कार्य दिए जाने चाहिए। इस उद्देश्य से सामाजिक क्रियाओं, छात्र स्वशासन और युवक गोष्ठियों का संगठन किया जाना चाहिए। अगली जो अगला जो स्वरूप है शिक्षा का वो है अपराध प्रवृत्ति पर अंकुश। किशोर में अपराध करने की जो प्रवृत्ति है उसका मुख्य कारण निराशा माना जाता है कि जो किशोर हैं वो अपने जीवन से निराश हो जाते हैं वो और वो अपराध प्रवृत्ति की ओर बढ़ जाते हैं। इस कारण को दूर करके उसकी जो अपराध प्रवृत्ति है उस पर अंकुश लगाया जा सकता है, रोक लगाई जा सकती है। विद्यालय उसको अपनी उपयोगिता का अनुभव करा के उसकी निराशा को कम कर सकता है और इस प्रकार उसकी अपराध करने की जो प्रवृत्ति है उस पर वो लगाम लगा सकते हैं। अगला शिक्षा का जो स्वरूप है वो है किशोर निर्देशन। स्किनर महोदय ने लिखा है कि किशोर को निर्णय करने का कोई भी अनुभव नहीं होता है, अतः वह स्वयं किसी बात का निर्णय नहीं कर पाता है और चाहता है कि कोई इस कार्य में निर्देशन और परामर्श उसे प्रदान करे। यह उत्तरदायित्व उसके अध्यापकों और अभिभावकों को लेना चाहिए ताकि वो उचित गाइडेंस किशोर को प्रदान कर सके।
फिर है उपसंहार कि हमने जो भी पढ़ा है उसका निष्कर्ष हम नीचे देख लेते हैं। किशोरावस्था जो है वो जीवन का सबसे कठिन और नाजुक काल माना जाता है। किशोरावस्था में बालक का जो झुकाव है वो जिस ओर हो जाता है उसी दिशा में वह जीवन में आगे की ओर बढ़ता है। वह धार्मिक या अधार्मिक, देश प्रेमी या देशद्रोही, अध्यवसायी व अकर्मण्य कुछ भी वो बन सकता है। इस प्रकार इस अवस्था में संसार के सब महान पुरुषों ने अपने भावी जीवन का संकल्प किया है। महात्मा गांधी ने अपने जीवन में सत्य का अनुसरण करने की प्रतिज्ञा किशोरावस्था में ही ली थी। अतः बालकों के भावी भाग्य और उत्कृष्ट जीवन के निर्माण में इस अवस्था की गरिमा से अपने ध्यान को एक क्षण के लिए भी विचलित न करके अध्यापकों और अभिभावकों को उनकी शिक्षा का सुनियोजन और सुसंचालन कराना अपना परम पुनीत कर्तव्य समझना चाहिए। उन्हें वैलेंटाइन के इस वाक्य को अपना आदर्श सूत्र मानना चाहिए। वो कौन सा है कि मनोवैज्ञानिकों द्वारा बहुत समय तक उपदेश दिए जाने के बाद अंत में यह बात व्यापक रूप से स्वीकार की जाने लगी है कि शैक्षिक दृष्टिकोण से किशोरावस्था का अत्यधिक महत्व होता है। फिर इस चैप्टर से संबंधित नीचे कुछ इम्पोर्टेंट क्वेश्चन हैं, वो आप रफ नोटबुक में उनके आंसर लिखने की चेष्टा करें। अगर आप एक बार में असफल होते हैं तो इस चैप्टर को दोबारा देखें और इस चैप्टर से संबंधित जो भी इम्पोर्टेंट फैक्ट हैं वो आप नोट्स के रूप में एक नोटबुक में उतार सकते हैं। अगर वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक शेयर करें और किसी प्रकार का सुझाव देना हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर दें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ।